प्रणाम, मैं डॉक्टर गायत्री गुरवेंद्र योग एवं वैकल्पिक चिकित्सा चैनल की ओर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का हमारा विषय है यज्ञ क्या है, उसका स्वरूप क्या है एवं उसका महत्व क्या है, इसके मुख्य कंपोनेंट्स क्या हैं, किस प्रकार से यज्ञ हम सहज रूप से सभी मिलजुल कर कर सकें। आइए इसके बारे में हम विस्तार से आज चर्चा करेंगे। वैदिक मंत्रों के साथ हम यज्ञ का विषय का प्रारंभ करते हैं। ओम विश्वानि देव सवितर दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव। हमारी प्राचीन भारतीय संस्कृति का सबसे महत्वपूर्ण अंग है यज्ञ। यज्ञ का अर्थ होता है जीवन जीने की कला। जिस प्रकार से, किस प्रकार से जीवन जिया जाए, हम किस प्रकार से मिलजुल कर प्रकृति के साथ तालमेल बिठाकर हम जिएं, यही यज्ञ है। कहा भी गया है the connecting link bridge of God. Yagya भगवान से सीधी तरह से जुड़ने का लिंक है, ब्रिज है। जैसे हमें एक किनारे से दूसरे किनारे पर जाना है तो हमें लंबा रास्ता पार करके जाना होता है, लेकिन यदि ब्रिज बना हो तो हम कम समय में और सहज रूप से दूसरे पार हम आसानी से जा सकते हैं। ठीक उसी प्रकार यज्ञ हमें भगवान से जोड़ने का ब्रिज है, हमें भगवान से जोड़ने का लिंक है। It is the text pad to nature. यह प्रकृति के साथ टेक्स्ट पैड, प्रकृति हमें देती रहती है और हमेशा देती रहती है, कभी लेती नहीं है। तो हमारा यह कर्तव्य है कि हम अधिक से अधिक प्रकृति को दें और अपना पैड चुकाते रहें। यज्ञ वस्तुतः धरती का लघु सूर्य है। ब्रह्मांड में एक सूर्य है और धरती पर एक लघु सूर्य यज्ञ को कहा गया है। हमारे वेदों में, गौपद ब्राह्मण में, हमारी मनुस्मृति में, ऋग्वेद में, विभिन्न सिद्धांत शिरोमणि में यज्ञ की महिमा का गुणगान किया गया है। वेदों में तो सर्वप्रथम कहा गया है, यज्ञो वे विश्वस्य भुवनस्य नाभि। यज्ञ सारे विश्व के भुवन की नाभि है। जिस प्रकार से हमारे शरीर का संपूर्ण संचालन हमारी नाभि करती है, एक शिशु का संचालन माता के गर्भ में नाभि ही करती है, ठीक उसी प्रकार से सारे विश्व के भुवन की नाभि क्या है? यज्ञ है। भगवान योगेश्वर श्री कृष्ण गीता के तीसरे अध्याय के दसवें श्लोक में भी कहते हैं, सह यज्ञा प्रजा सृष्टा पुरोवाच प्रजापति।
ब्रह्मा जी ने जब सृष्टि उत्पन्न की तो दो बनाए और दोनों को जुड़वा भाई के रूप में उत्पन्न किया। एक है मनुष्य और दूसरा है यज्ञ। दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं, दोनों एक दूसरे पर अन्योन्याश्रित हैं। एक दूसरे को उठाएगा तो दूसरा पहले को उठाएगा। आगे गौपथ ब्राह्मण में कहा गया है आत्मा वे यज्ञ, अर्थात हमारी आत्मा ही यज्ञ है। यज्ञो वे श्रेष्ठतम कर्म, यज्ञ ही श्रेष्ठतम कर्म है। हम जब से इस प्रकृति में आए हैं, इस संसार में आए हैं, कोई भी मनुष्य बिना कर्म किए नहीं रह सकता है। तो जब हम श्रेष्ठ कर्म करते हैं, श्रेष्ठ आचरण करते हैं, श्रेष्ठता के लिए अपने आप को मिटा देते हैं, दूसरों के लिए कार्य करते हैं, तो वस्तुतः वही यज्ञ है। एक और बात कही गई है, वाची वे यज्ञ, अर्थात हमारी जो वाणी है वह वस्तुतः यज्ञ है। हम सदैव मीठा बोलें। तो इस प्रकार यज्ञ की हमारे जो प्राचीन ग्रंथ हैं उनमें बहुत अधिक महिमा बताई गई है। कहा गया है यज्ञ से मनुष्य एवं प्रकृति दोनों के संताप मिटते हैं, मानसिक और आत्मिक शांति प्राप्त होती है। यज्ञ पर्यावरण का प्रकाशक सूत्र है, इससे वातावरण का परिष्कार होता है, सारी जो बीमारियां हैं, संक्रामक बीमारियां ठीक होती हैं। अभी जो वर्तमान में कोविड नाइन्टीन का जो दौर चल रहा है, उसका जो निराकरण है, उसका जो उपचार है, वह यज्ञ के माध्यम से ही संभव है। तो आइए हम सभी यज्ञ को बड़े ही गंभीरता से समझें और इसके उपरांत यज्ञ को हम प्रारंभ करें। यज्ञ क्या है? ऋग्वेद में कहा गया है यज्ञ वैदिक ऋषियों द्वारा आविष्कृत एक अद्भुत धार्मिक अनुष्ठान है। भौतिक ऊर्जा और प्राण ऊर्जा, दो तरह की ऊर्जा है, भौतिक ऊर्जा और प्राण ऊर्जा। इन दोनों के समन्वय से एक तीसरी शक्ति के आविर्भाव में हमारे जो प्राचीन वैज्ञानिकों ने जो सफलता प्राप्त की, उसे ही क्या कहते हैं, यज्ञाग्नि के नाम से जाना जाता है। परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने कहा, यज्ञ पिता गायत्री माता। यज्ञ भारतीय संस्कृति का पिता है तो माँ गायत्री माता है। गायत्री को सद्विचार तथा यज्ञ को सत्कर्म का प्रतीक माना गया है। हम श्रेष्ठ कर्म करें वही यज्ञ है। यज्ञ का फिलॉसफी ऑफ यज्ञ, यज्ञ का दर्शन क्या है, इसे हम समझें। यज्ञ संस्कृत के यज धातु से बना है, जिसके तीन अर्थ बतलाए गए हैं। सर्वप्रथम देव पूजन, द्वितीय दान, तृतीय संगतिकरण। देव पूजन अर्थात डिविनिटी।
हमारे भीतर देवत्व का विकास हो। देवत्व का विकास किस प्रकार से होगा? हम अपने भीतर श्रेष्ठ गुणों का विकास करें, अपना आत्मचिंतन करें, अपना आत्मविकास करें। परम पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि हम आत्मनिरीक्षण हर क्षण करते रहें तो हम अपने गुणों का विकास करते चले जाएंगे। दूसरा है दान अर्थात चैरिटी। हमारा, हमें भगवान ने इस योग्य बनाया है कि हम अधिक से अधिक दान कर सकें। तीसरा है संगतिकरण अर्थात यूनिटी, संगठन में रहे। इसका एक उदाहरण हम, दो उदाहरण हम बहुत अच्छे से इसको बतलाते हैं। जो दान है इसका बहुत अच्छा उदाहरण है। दान प्रकृति में अहोरात्र संपन्न होता रहता है। प्रकृति हमेशा देती रहती है और देते ही रहने का काम करती है। प्रकृति देती है, हम लेते रहते हैं। वह माफ़ भी करती है और हम भूल भी जाते हैं। हम लेते रहते हैं और भूल जाते हैं। जब वह याद दिलाती है जब, तो हम उसे आपदा या असंतुलन का नाम दे देते हैं। तो प्रति क्षण प्रकृति देती रहती है। हमें भी कैसा बनना चाहिए? प्रकृति के साथ तालमेल बिठाकर देते रहने की प्रवृत्ति हो। जो यज्ञ का तीसरा अर्थ है संगतिकरण, वह हम अपने शरीर में देख सकते हैं। जीवन स्वयं एक यज्ञ है जिसमें हम सांसों की आहुतियाँ देते हैं। आप देखिए, एक प्रैक्टिकल कर कर देखिए। सहज स्थिति में मेरुदंड सीधा कर कर बैठे। आप श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं, सहज स्थिति में बैठे, आंखें बंद। देखिए, आप बार बार श्वास ले रहे हैं अर्थात सांसों की आहुतियाँ। आपका क्या है, शरीर यज्ञ कुंड है, उसमें आप आहुतियाँ डाल रहे हैं। उसी आहुतियों के आधार पर आपका जीवन चल रहा है। जिस दिन ये सांसों की आहुतियाँ बंद हो जाएगी, आपका शरीर भी बंद हो जाएगा, अर्थात आप मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। तो यज्ञ स्वयं हमारा शरीर बताता है, हमारी सांसों की आहुतियाँ बताती है कि हम नित्य प्रति हर क्षण यज्ञ करते हैं। हम जब अंतर यात्रा करते हैं अपने शरीर की तो हमें विभिन्न अंग अवयव दिखाई देते हैं, जैसे अस्थि, मज्जा, रक्त, स्नायु, सभी क्या करते हैं, एक साथ मिलजुल कर कार्य करते हैं। ठीक उसी प्रकार जब हम एक साथ संगठित होकर अपने राष्ट्र को आगे बढ़ाएंगे तभी हमारा राष्ट्र आत्मनिर्भर बनेगा। हम एक यज्ञीय भाव से इस राष्ट्र को आगे बढ़ाने में सहयोग प्रदान करें। आइए अब हम अगले क्रम में यज्ञ के प्रकारों को समझें। श्रीमद् भागवत में कहा गया है, वैदिक तांत्रिको मिश्रः इति में त्रिविधो मखः। अर्थात तीन प्रकार के यज्ञों का उल्लेख किया गया है। पहला है वैदिक यज्ञ, श्रोत्र यज्ञ, यह केवल हवन सामग्री से यज्ञ किया जाता है। दूसरा है स्मार्त यज्ञ, जिसे तांत्रिक यज्ञ भी कहते हैं, बलि प्रथा के द्वारा यह यज्ञ संपन्न किया जाता है। तीसरा है पौराणिक यज्ञ, जिसे मिश्रित यज्ञ भी कहते हैं। पुराणों में वर्णित जितने भी यज्ञ हैं यह पौराणिक यज्ञ के अंतर्गत आता है। इसमें विभिन्न तरह के यज्ञों का समावेश है। जैसे हम पांच पंच महायज्ञ की हम यहाँ चर्चा करेंगे। पंच महायज्ञ कौन-कौन से हैं? पहला है ब्रह्म यज्ञ, दूसरा देव यज्ञ, तीसरा पितृ यज्ञ, चौथा नर यज्ञ और पांचवा भूत बलि यज्ञ। ब्रह्म यज्ञ क्या होता है? ऋषियों की भांति अपना सब कुछ, शरीर, मन, प्राण, बुद्धि, धन, सभी कुछ परमात्मा को अर्पित कर उसके आदेश के अनुसार चलना ही ब्रह्म यज्ञ कहलाता है। दूसरा है देव यज्ञ, अर्थात विश्व के कल्याण हेतु मंगल द्रव्यों की श्रद्धा और भक्ति से आहुति देना ही देव यज्ञ है। तीसरा है पितृ यज्ञ। गुरु, माता, पिता, पितृ और महापुरुषों की बड़ी भक्ति भाव से सेवा करना ही पितृयज्ञ कहलाता है। उनके वचनों का पालन करना, उनके कहे अनुसार चलना ही पितृयज्ञ कहलाता है। चौथा है नृयज्ञ, नृयज्ञ, अर्थात द्वार में आए हुए अपरिचित, अयाचित को अतिथि देवो भव मानकर, देव और ईश्वर मानकर उनकी सेवा करना, उनका आदर सत्कार करना ही नृयज्ञ है। पांचवा है भूत बलि या बलिवैश्य यज्ञ। स्थूल, सूक्ष्म, प्राणी या देव सभी को तृप्त करने की भावना से भोज्य सामग्री की हवि प्रदान करना ही बलिवैश्य यज्ञ कहलाता है। सबसे सरल है बलिवैश्य यज्ञ। आप अपने घरों में नियमित रूप से बलिवैश्य यज्ञ कर सकते हैं। आइए किस प्रकार से करें इसकी थोड़ा सा हम विधि बता दें। आप जो भी घर में बनाते हैं, चावल है, उस कुछ भी बनाते हैं या रोटी है, थोड़ा सा रोटी चावल कुछ ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लीजिए। यदि वह भी नहीं है तो आप गुड़ ले लीजिए, उसके पांच गोलियां आप बना लीजिए। यदि रोटी लेते हैं तो उसके पांच ग्रास आप बना लीजिए छोटे-छोटे। आपका जो गैस है उसके ऊपर एक छन्नी रख लीजिए और एक-एक आहुति, एक-एक आप ग्रास लीजिए। पांच आहुति आपको गायत्री मंत्र से समर्पित करनी है। पांच आहुतियाँ किन-किन को समर्पित करनी है, गायत्री महामंत्र के साथ इसे समर्पित करेंगे। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात् स्वाहा। सर्वप्रथम आहुति ब्राह्मणों को, द्वितीय देवताओं को, तृतीय ऋषियों को, चौथी नरों को और पांचवी भूतों को। इस प्रकार गायत्री महामंत्र के साथ आपको पांच आहुतियां गायत्री महामंत्र के समर्पित करनी है। यदि आप यह नित्य प्रति करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके घर का वातावरण बदल गया है, आपके बच्चे संस्कारी हो गए हैं, आपके घर में आध्यात्मिक वातावरण का समावेश हो गया है। यदि आप इसे नित्य प्रति पंद्रह दिन भी कंटिन्यू करते हैं, नियमित करते हैं, तो आपको अपने भीतर परिवर्तन लगेगा। आपका लगेगा हमारा चिंतन बदल गया है, हमारे परिवारजन का भी चिंतन बदल गया है, वह बहुत श्रेष्ठ सोचने लगे हैं। तो इस प्रयोग को आप जरूर करें। पाँच मिनट का यह यज्ञ है, इसे जरूर संपन्न करें। अब यज्ञ प्रेरणा, जब हम यज्ञ करते हैं तो हमें उससे प्रेरणा क्या मिलती है? यह भी सभी ने यज्ञ किया है, छोटे बड़े हम जहाँ भी जाते हैं हमें किसी न किसी रूप में यज्ञ मिल जाता है। तो यज्ञ समग्र जीवन का दर्शन है। जब हम यज्ञ को देखते हैं तो जो उसमें ऊर्ध्वाग्नि अग्नि है वह हमें क्या सिखाती है? सदा ऊपर उठें। हम एक दृढ़ संकल्प के साथ यह करें कि हमें हमेशा ऊंचा उठना है, श्रेष्ठ गुणों का वर्ण करना है। दूसरा, जब हम देखते हैं यज्ञाग्नि, यज्ञाग्नि का अर्थ होता है रूपांतरण। हम जो कुछ भी यज्ञ में डालते हैं तो वह यज्ञ भगवान लेते हैं और उसे हजार गुना वापस हमें लौटा देते हैं। हम हम सोचते हैं कि हमने केवल आहुति दी है, लेकिन वह आहुति हजार गुना लौटकर मनुष्य को, प्रकृति को, वृक्ष वनस्पतियों को, सभी को दुगना रूप से लौटाती है और जो उसमें दिव्यता है वो सभी में समावेश होता है, हमारा वातावरण शुद्ध होने लगता है। यज्ञ कुंड जठराग्नि का प्रतीक है। जैसे हमारा जो पेट है, उदर है, हम जो भी भोजन डालते हैं वो जठराग्नि उसे पचाती है। ठीक उसी प्रकार से यज्ञ कुंड है। समिधाएं संगठन में एकजुट रहने की शिक्षा देती है। यदि हम अलग-अलग रहेंगे तो कोई भी हमें तोड़ देगा। हमें एकजुट रहकर अपने राष्ट्र का विकास करना है। जल शांति का प्रतीक है और जब हम कहते हैं इदम न मम, अर्थात यह मेरा नहीं, सब कुछ विश्व का है, सब कुछ ईश्वर का ही है। इस प्रकार से हम इसकी यज्ञ प्रेरणा को समझते हैं। आइए इसके कंपोनेंट्स क्या है, कारक क्या है यज्ञ के, किस समय किया जाता है, किन मंत्रों का उपयोग किया जाता है, कौन सी समिधाएं ली जाती है, किन यज्ञ कुंडों का हम चयन करें और क्या सामग्री लें। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे उसका समय क्या होता है यज्ञ का।
Yagya should be performed during sunrise and sunset. दो समय सर्वोत्तम बताए गए हैं। प्रातः जब सूर्य उदय होता है, सबसे श्रेष्ठ समय है यज्ञ का, और दूसरा है सनसेट, अर्थात सायंकाल जब सूर्य अस्त होता है, उस समय जब आप यज्ञ करते हैं तो बहुत ही शुद्ध वातावरण होता है और उसका प्रभाव संपूर्ण वातावरण पर पड़ता है। दूसरा आता है इसका महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स, मंत्रों का शुद्ध उच्चारण। गायत्री महामंत्र universal prayer for divine power है। आप गायत्री महामंत्र का उच्चारण इसके साथ करके आहुतियाँ आप समर्पित कर सकते हैं। दूसरा है सूर्य गायत्री मंत्र भी ले सकते हैं। ओम भास्कराय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नः सूर्यः प्रचोदयात्। जब आप सूर्य भगवान को अर्पित करते हैं तो सूर्य का तेज आपके भीतर आता है। संपूर्ण ब्रह्मांड में आप भाव करते हैं कि संपूर्ण ब्रह्मांड में जो विषाणु, जो कीटाणु फैले हुए हैं, उनका भी नाश होता है। चंद्र गायत्री मंत्र का भी उल्लेख किया गया है। समिधा किस प्रकार के लिए जब हम यज्ञ करें तो सबसे महत्वपूर्ण बहुत सारी समिधाएं हैं जिनमें कुछ महत्वपूर्ण समिधाओं का उल्लेख है। चंदन, आम की लकड़ी, पीपल, देवदार, अगर, तगर, पलाश की आप ले सकते हैं, गुलर, बरगद और शमी। इस प्रकार से आप विभिन्न समिधाओं का चयन कर सकते हैं। अब प्रश्न उठता है, हवन कुंड हम किस प्रकार से लें? जो फायर पीठ है, यज्ञ कुंड कैसा हो, उसकी आकृति कैसी हो? तो वो तो हमारे जो ऋषियों ने कहा है, an inverted pyramid shape made of copper is used as fire pit, also called as havan kund. हम कॉपर का ले सकते हैं हवन कुंड, आयरन का हवन कुंड ले सकते हैं। देखा तो चतुष्कोण हो यज्ञ कुंड तो बहुत ही श्रेष्ठ होता है। चार आश्रमों का प्रतीक माना गया है चतुष्कोण यज्ञ कुंड को, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, इन सभी की प्राप्ति यह कराता है। अब हवन सामग्री किस प्रकार की लें, तो हवन सामग्री जब हम यज्ञ चिकित्सा हम करते हैं उसके अंतर्गत रोग और रोगी की प्रकृति के अनुसार हवन सामग्रियों का चयन किया जाता है। वैसे हवन सामग्री दो तरह की होती है, एक तो कॉमन हवन सामग्री होती है जो हम जहाँ भी यज्ञ करते हैं उनमें प्रयुक्त होती है, दूसरी होती है रोगानुसार हवन सामग्री। तो शारीरिक यदि रोग है तो हम सूर्य गायत्री मंत्र का प्रयोग करते हैं, लेकिन यदि मानसिक रोग है जैसे चिंता, तनाव, अवसाद है तो हम चंद्र गायत्री मंत्र का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार हमने आज यज्ञ क्या है, इसका स्वरूप क्या है, इसके प्रकार क्या हैं, इसके महत्वपूर्ण कारक क्या है, इसका महत्व क्या है, इन सबको हमने समझा। अब जब यज्ञ चिकित्सा विभिन्न रोगों में हम कैसे करें, इसका हम एक अलग वीडियो हमने बनाया है, आप उसे हमारे चैनल योग एवं Alternative therapy पर देखें। यह वीडियो आपको पसंद आया है तो आप, हमें आशा है आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, बहुत पसंद आया होगा। तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको और से अधिक से अधिक ज्ञान आपको मिलता रहे। इसी के साथ हम सभी को धन्यवाद। ओम शांति।